हेलो गाइज, आज हम बात करेंगे module two anatomy and physiology का chapter one anatomical terminology and definition के अंदर जो हमारा पॉइंट था movement terminology. As a FITNESS TRAINER हमें पता होना चाहिए कि कौन सी एक्सरसाइज में कौन सी मूवमेंट होती है, क्योंकि जब भी हम एक्सरसाइज करते हैं हर एक्सरसाइज पे अलग-अलग मूवमेंट होती है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे फ्लेक्शन। फ्लेक्शन का मतलब होता है दो हड्डियों का पास में आना, दो हड्डियों के बीच में एंगल का डिक्रीज होना। ठीक है, और इसी का जस्ट अपोजिट हो, होता है एक्सटेंशन। ठीक है, एक्सटेंशन में होता है कि दो हड्डियों का दूर जाना, दो हड्डियों के बीच में जो एंगल है उसका इंक्रीज होना। ठीक है, जैसे जिम में एक, एक एक्सरसाइज करते हैं हम लेग एक्सटेंशन, जब ऐसे बैठे होते हैं हम मशीन पे तो इस टाइम पे हमारे जो पैर होते हैं 90 डिग्री एंगल पे होते हैं। ठीक है, जैसे उसे हम ऊपर पुश करते हैं तो इन दोनों के बीच में क्या होता है, एंगल बढ़ता है। ठीक है, ये देखो दो हड्डियाँ दूर में जा रही है, दूर जा रही है, तो ये क्या हो गया, लेग एक्सटेंशन। ठीक है, और ऐसे ही एक एक्सरसाइज करते हैं हम डंबल कर्ल्स। तो जब डंबल कर्ल्स करते हैं तो जैसे हाथ रिलैक्स पोजीशन में होते हैं तो इसको ऊपर लाते हैं, ये, ये फ्लेक्शन मूवमेंट हो रही है, जैसे हाथ नीचे जाते हैं वो एक्सटेंशन। ठीक है, तो उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है रोटेशन। रोटेशन जैसे wrist rotation, neck rotation, hip rotation, arm rotation. ठीक है, ये रोटेशन होगी। उसके बाद आता है एबडक्शन। एबडक्शन ऐसी एक्सरसाइज जो हमारी बॉडी से दूर जाती है। ठीक है, ऐसी मूवमेंट या ऐसी एक्सरसाइज जो हमारी बॉडी से एक्सरसाइज करते टाइम पे दूर जा रही हो उसे बोलेंगे एबडक्शन। जस्ट इसका अपोजिट है एडक्शन। ठीक है, एडक्शन ऐसी एक्सरसाइज जो हमारी बॉडी की तरफ आ रही हो। ठीक है, ऐसी मूवमेंट जो हमारी बॉडी की तरफ आ रही हो, वो नाम से ही पता चल रहा है एड, एडक्शन। ठीक है, एबडक्शन, एडक्शन। ठीक है, और उसके बाद जो नेक्स्ट मूवमेंट है वो है सरकमडक्शन। सरकमडक्शन में ये चारों मूवमेंट आते हैं, पाँचों मूवमेंट आती हैं। कौन कौन सी? Flexion, extension, rotation, abduction, adduction. जैसे एग्जांपल के लिए एक फास्ट बॉलर होता है क्रिकेट में, ठीक है, उसका जो बॉलिंग एक्शन होता है वो सरकमडक्शन में काम करता है। उसमें हमारा फ्लेक्शन होता है, एक्सटेंशन होता है, रोटेशन होता है, एबडक्शन होता है और एडक्शन होता है। हाथ दूर भी जाता है, पास भी आता है, हाथ रोटेट भी होता है, है कि नहीं, फ्लेक्शन भी होता है और एक्सटेंशन भी होता है। ये एक अच्छा एग्जाम्पल है सरकमडक्शन का। उसके बाद आता है इन्वर्जन। इन्वर्जन जब हम अपने फुट सोल को अंदर की तरफ स्ट्रेच करते हैं, ठीक है, ऐसे स्ट्रेच करते हैं फुट को, अपने पैर को, उसे इन्वर्जन कहा जाता है।
और उसी का जस्ट अपोजिट ईवर्जन, बाहर की तरफ स्ट्रेच करते हैं, ठीक है, ये ईवर्जन हो गया। नेक्स्ट मूवमेंट है प्रोनेशन। प्रोनेशन में क्या होता है कि हमारे जो पाम है हाथों की, वो फेस की तरफ होती है, ऊपर की तरफ होती है। जब हम डंबल कर्ल्स करते हैं उस टाइम पे हम इस चीज का यूज करते हैं। देखो ऐसे डंबल पकड़ते हैं ना, ऊपर की तरफ पाम होती है, तो ये प्रोनेशन। इसी का जस्ट अपोजिट सुपिनेशन। हम ट्राइसेप्स मसल्स पे जब वर्क करते हैं केबल के साथ, ठीक है, नीचे की तरफ केबल खींचते हैं ना, ये सुपिनेशन पे आता है, प्रोनेशन एंड सुपिनेशन, ठीक है। और इसके बाद आता है हॉरिजेंटल फ्लेक्शन। हॉरिजेंटल एक्सरसाइज जब हम लेट के एक्सरसाइज करते हैं, सपोज चेस्ट मार रहे हैं हम, ठीक है, चेस्ट प्रेस करते हैं, वो लेट के करते हैं, ठीक है, चेस्ट प्रेस में लेट के करते हैं तो वो हॉरिजेंटल फ्लेक्शन में आता है। उस टाइम पे जब हम ऊपर करते हैं ये फ्लेक्शन हो रहा है, ठीक है। फ्लेक्शन कैसे हो रहा है, बहुत सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, वो सोचते हैं कि हमारे हाथ सीधे हो रहे हैं, ऊपर की तरफ हाथ एक्सटेंड हो रहे हैं, तो सोचते हैं कि ये फ्लेक्शन हो रहा है। नहीं, चेस्ट में हमारा डेल्टोइड मसल और चेस्ट मसल पे वर्क हो रहा होता है, ठीक है। जो हमारा डेल्टोइड मसल है और हमारा चेस्ट मसल है, ये दोनों बोन है ना, डेल्टो ये हमारा शोल्डर बोन है और चेस्ट बोन है, ये आपस में आ रहे हैं, देखो आपस में मिल रहे हैं, जैसे हमने हाथ ऊपर करे तो आपस में मिल रहे हैं, तो ये एंगल कम हो रहा है, तो ये फ्लेक्शन मूवमेंट है, ठीक है। जैसे ही हम नीचे जाते हैं ये एक्सटेंशन, ठीक है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं इस पे। तो ये हो गया हमारा flexion, horizontal flexion, horizontal extension. Next movement है elevation, moving of body part supination towards head, ऊपर की तरफ, ठीक है। इसी का just opposite depression, moving of body part inferior towards feet. और उसके बाद आता है प्लांटर फ्लेक्शन। प्लांटर फ्लेक्शन जैसे काफ रेजिस करते हैं, ठीक है, काफ रेजिस कर रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, काफ रेजिस, ठीक है। तो ये प्लांटर फ्लेक्शन, इसका जस्ट अपोजिट डोर्सी फ्लेक्शन, ऊपर ऊंचाई पे रखते हैं हम अपने टोस को और नीचे की तरफ स्ट्रेच करते हैं, ठीक है, तब काफ स्ट्रेच होती है, तो डोर्सी फ्लेक्शन में आता है। ये हमारी कुछ मूवमेंट टर्म थी। एज अ FITNESS TRAINER हमें ये चीजें पता होनी चाहिए।